हाँ तो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं Mission2 वाले सर आप सभी का स्वागत करते हैं इस YouTube channel Mission2 पर। तो सबसे पहले आप सभी को मेरा सुप्रभात। आज दिनांक 27 तारीख दिन गुरुवार को प्रार्थना सभा में पूछे जाने वाले क्विज और पढ़े जाने वाले मुख्य समाचार हम आज इस वीडियो में करवाने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें और अपने उन सभी साथियों को शेयर जरूर कर देना जो भी आपके क्लास के मित्र होंगे, सहपाठी होंगे या फिर आपके स्कूल के कोई भी छात्र होंगे जो क्लास केजी से लेकर ट्वेल्थ तक के कोई भी छात्र, उन्हें इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले आज के सुविचार के साथ। आज का जो सुविचार है, अवसर मिलते नहीं बनाए जाते हैं। तो जी हाँ डियर, अपॉर्चुनिटी मिलता नहीं है, उसे बनाया जाता है। चलिए अब हम लोग आज के जो क्विज है उसे सबसे पहले देख लेते हैं। ठीक है, आज का जो क्विज है आपका 1 से लेकर 5 तक के क्लास के छात्र छात्राओं के लिए। सबसे पहला सवाल क्या है? जाग जाग कर रात बिताऊं, दिन निकले तो मैं सो जाऊं, ये क्या है? ठीक है, तो ये क्या है डियर? ये उल्लू, याद रखिएगा। ये रात को क्या करता है? जगता है, लेकिन दिन में क्या करता है? सोता है, है ना। चलिए दूसरा सवाल देखते हैं, मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया का प्रसार किसके द्वारा होता है? तो ये मच्छर के द्वारा होता है। मलेरिया, डेंगू, ये सब जितना भी होता है क्या होता है, किसके द्वारा? तो मच्छर के द्वारा होता है। एम डी एम का फुल फॉर्म क्या है? तो एम डी एम का जो फुल फॉर्म है dear, mid day meal, mid day meal scheme, है ना। अब देखिए क्वेश्चन नंबर जो 4 दिया हुआ है, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो ये बच्चे बच्चे को पता है, 7 रंग के होते हैं और बच्चे का ही सवाल है ये, है ना। पांचों नंबर सवाल देखिए, झारखंड में के जिलों में नवीनतम जिला कौन सा है? तो ये रामगढ़ है, ये नवीनतम जिला है रामगढ़। आगे बढ़ते हैं 6 से क्लास 8 तक के छात्र छात्राओं के लिए सबसे पहला सवाल, द्रोणाचार्य पुरस्कार किसको दिया जाता है? तो ये खेल प्रशिक्षकों को, तो इसका खेल प्रशिक्षक जो हो जाएगा इसका राइट उत्तर हो जाएगा। ठीक है, द्रोणाचार्य जो पुरस्कार दिया जाता है खेल प्रशिक्षकों को, है ना, जो खेल सिखाते हैं। किस राज्य को भारत का मसाला उद्यान कहा जाता है? तो ये केरल को, केरल को जो है ना मसाला का उद्यान कहा जाता है। पृथ्वी पर कुल कितने महासागर है? तो ये 5 महासागर है। ठीक है, 5 महासागर, ये कौन कौन है ये आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगला सवाल देखते हैं, श्रीलंका की राजधानी कहाँ है? तो ये कोलंबो में है। कहाँ पे है? कोलंबो में इसकी राजधानी है। बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल कहाँ है? तो ये होटवार रांची में स्थित है, याद रखिएगा होटवार रांची में। माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक कौन है? तो ये बिल गेट्स है। ठीक है, फिलहाल झारखंड की ओर से साहित्य अकादमी के सलाहकार कौन है? तो श्री महादेव वर्मा। ठीक है, तो ये इसका राइट हो जाएगा। आगे देखिए, कौन सा ऐसा कर है जिसमें कीमत में वृद्धि नहीं होती है? तो आयकर, आयकर में जो है ना कीमत में वृद्धि नहीं होती है। भारत में ब्लू सिटी के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो ये आपका जोधपुर को। और आपको एक आंसर करना है आप लोग को कमेंट में कि पिंक सिटी किसे कहा जाता है, भारत में पिंक सिटी किसे कहा जाता है, वो आप लोग नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। ब्लू सिटी जोधपुर को।
आगे देखिए, भारत का कौन सा राज्य सबसे अधिक राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करता है? तो ये उत्तर प्रदेश, ठीक है, याद रखिएगा, भारत का कौन सा राज्य सबसे अधिक राज्य की सीमा को स्पर्श करता है? तो ये आपका उत्तर प्रदेश करता है। तो ये था आज के प्रार्थना सभा के सभी क्विज। अब हम लोग आज के जो मुख्य समाचार है उसको देख लेते हैं। सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे देखते हैं। ईरान के सर्वोच्च नेता अयातुल्ला अली खेमेनेई को शुक्रवार का होने वाले राष्ट्रपति पद के चुनाव में देशवासियों से अधिक से अधिक संख्या में मतदान करने की अपील की है। अब देखिए, राष्ट्रीय लेवल पे वरिष्ठ नेता श्री ओम बिरला दूसरी बार लोकसभा अध्यक्ष चुने गए। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी, नेता प्रतिपक्ष श्री राहुल गांधी और अन्य दलों के नेताओं ने नए अध्यक्ष को बधाई दी। राज्य स्तर पर देखेंगे, झारखंड सरकार के मंत्रिमंडल की बैठक 28 जून 2024 को प्रोजेक्ट रेल प्रोजेक्ट भवन धुरवा रांची में होगी, जिसकी अध्यक्षता मुख्यमंत्री श्री चंपाई सोरेन करेंगे। आगे देखिए, खेल जगत से यूरो कप 2024 इटली बनाम क्रोएशिया के बीच का मैच एक एक गोल की बराबरी का पर समाप्त हुआ। इटली ने अंतिम 16 में अपनी जगह बनाई। आगे देखते हैं, जो कि काफ़ी है अच्छा है न्यूज़ है, शिक्षा और टेक्नोलॉजी इत्यादि से सी का गुड न्यूज़ है। एक साल तक मान्य रहेगा सी का स्कोर। शिक्षा इसी नंबर पर अगले वर्ष भी होगा नामांकन। तो जी हाँ, अगर आप सी का एग्ज़ाम देते हैं, ठीक है, जो भी क्लास ट्वेल्थ का अगर इस बार पास किए हैं और सी का एग्ज़ाम देते हैं, तो अगर इस बार वो एडमिशन नहीं कर पाते हैं ग्रेजुएशन में, तो वो अगले साल भी इसी सी के बेसिस पे वो ये एडमिशन ले सकता है, ठीक है, नामांकन करवा सकता है। तो ये था डियर आपके आज के न्यूज़। मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आए, तो पसंद आए इस वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे, है ना, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देंगे। जो भी आपके दोस्त होंगे, मित्र होंगे, सहपाठी होंगे, उन्हें ज़रूर से ज़रूर शेयर करिए। देखिए, शेयर करने में ना कंजूसी मत कीजिए, ठीक है। और हाँ हाँ डियर, अगर आप क्लास टेंथ में हो तो टेंथ के लिए एक बहुत ही स्पेशल बैच आया हुआ है, ठीक है, जो कि हमारा एप्लीकेशन पे चल रहा है, ठीक है। अभी पूरे अच्छे तरीके से आप लोग का वहाँ पे 2025 की तैयारी, अगर आपको भी 2025 में कुछ अच्छा करना है, ठीक है, जिस तरीके से आपके सीनियर जो आपके निकले हुए 2024 के बैचेस के स्टूडेंट्स जो अच्छा नंबर 94%, 93%, 90, 80, 70 इस टाइप से जो आए हैं, तो आपको भी अगर लाना है तो आप भी हमारे बैच में ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे। Thank you so much.